सो हेलो एवरीवन गाइस, और आज आपका स्वागत है फिर एक न्यू एक नई वीडियो के साथ। तो भाई मतलब कि धुंध हो रखी है कैडी, और ये खड़ी अपनी New Brezza. तो चलते हैं अंदर अब करेंगे बात। तो भाई ये दबा दी मैंने इसके दो बटन, ये हो गई अनलॉक, और अपना बैठते हैं अंदर। हाँ तो भाई बैठ चुके हैं अपनी Brezza के अंदर। वो भाई सही बता रहा हूँ, मतलब कि इतनी ठंड हो रखी है यार, क्या ही बताऊँ यार। ठंड में ना सबसे बड़ा सबसे बड़ी दिक्कत बताऊँ क्या है? सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि देखो सात बज चुके हैं यार, और अभी तक धूप वूप का कोई नामो निशान नहीं है। और यही दिन अगर उसमें होते ना आपके ठंड में, सॉरी गर्मियों में, तो ये लिया था अब तक तो भाई मैं कहूँ कब की धूप भी निकल आती, धूप का धूप गर्मी भी हो जाती भाई कब की। लेकिन भाई अभी देखो ना यार ठंड में कुछ भी नहीं हो, मेरे को ना यहीं पे दिक्कत आ गई यार। एक तो देखो ठंड में देखो किसी का उठने का मन नहीं करता, ठीक है। दूसरी चीज़, और उठे भी तो भाई इस अंधेरे में क्या ही वीडियो बनाए, फ्लैश ऑन करनी पड़ती है। और फिर क्या घर के भी अभी जैसे तो अभी तो थोड़ा सो गए हैं सब, तो यार उनको भी थोड़ा डिस्टर्ब डिस्टर्ब होते हैं कि हाँ भाई क्या, और उनको पता नहीं है, फिर वही वाली बात हो जाएगी भाई आने का नेटवर्क है वीडियो बना के, समझ गए हो। तो भाई ऐसा सही सीन है। तो भाई आज थोड़ी सी खुशी भी हो गई कि अपना एक न्यू वीडियो, और भाई थैंक जल्दी से अपने ना तीन हज़ार सब्सक्राइबर करवा दो। एक मैंने कहा था तीन हज़ार सब्सक्राइबर होते ही ना एक कैडी चीज़ आ गई तुम्हारे लिए, एक सरप्राइज आ गया ना यार, वैसे सही कह रहा था मैं। और भाई एक चीज़ और बताना कि व्लॉग्स कैसे लग रहे हैं छोटे मोटे। देखो भाई अपना वो ये बूंद बूंद से ही समुद्र बनता है, तो भाई इसलिए अपना धीरे धीरे छोटे छोटे क्लिप्स ऐड करते रहेंगे। और जब मेरे को लगेगा कि हाँ हाँ भाई सही टाइम आ चुका है, तो फिर अपना नॉर्मल व्लॉगिंग पे आ जाएंगे, फिर अपना व्लॉगिंग ही व्लॉगिंग चलेगी। फिर उसके बाद दो तीन सरप्राइज और भी देने हैं, ठीक है भाई। बाकी तो भाई देखो अभी हो रखा है टेम्परेचर आठ डिग्री, तो भाई ये ना बिल्कुल सही बताता है, ऐसी बात नहीं कि गलत बताता है, सही बताता है। और भाई सही बता रहा हूँ, कैडी ठंड हो रखी है कैडी। एक दिन तो इसमें फाइव तक चला गया था। लेकिन भाई पता है इस ठंड में सबसे बड़ी गलती पता है लोग आजकल क्या कर रहे हैं, वो ये कि मान लो भाई, जैसे मान लो मैं अभी अपनी गाड़ी में आके बैठा बैठा तो भाई सिंपली मैं स्टार्ट करूँगा ना, तो भाई सबसे आपको बड़ी गलती ये नहीं करने, लोग आते हैं फटाफट इग्निशन ऑन किया, ऐसे लाइट वाइट आई और एकदम अपना सेल्फ मार के चल देते हैं। ऐसा नहीं करना है भाई। जैसे मान लो आप गाड़ी में आए, ठीक है, ये इग्निशन ऑन होगा, इग्निशन ऑन होने के बाद ये लाइट वाइट चसेंगे, उसके बाद भी आपको कम से कम भी तीन सेकंड वेट करना है। फिर उसके बाद अपना क्लच दबा के, ब्रेक दबा के, गियर नॉब चेक करके और तब आपको सेल्फ मारनी है। उसके बाद भाई एकदम जैसे मान लो पेट्रोल गाड़ी है तो भाई ठंड में तो ऑब्वियस सी बात है, चाहे पेट्रोल हो डीजल हो, एकदम जो आरपीएम होता है ना ये हाई जाता है भाई पूरा, मैं कहूँ कम से कम भी दो तक चला जाता है, एक से दो के बीच में, ठीक है। और वहीं सबसे बड़ी लोग गलती कर देते हैं, वो क्या है, वो यही है भाई कि जैसे स्टार्ट हुई ना गाड़ी एकदम लेके चल देंगे। मेरे से भी हुई थी ये गलती, लेकिन भाई घर फिर घर वालों ने बताया कि ऐसे नहीं करना चाहिए, और मेरे को थोड़ी सी इस चीज़ के बाद में नॉलेज भी हुई कि ऐसा नहीं करना चाहिए। भाई पता होता क्या है, ये वही वाली बात है, जैसे मान लो आप इस ठंड के मौसम में सो गए हो अच्छी तरह, और आपकी मम्मी या फिर कोई या फिर घर के आके सीधा आपको एकदम उठा दे या फिर आपके मुंह पे पानी फेंक दे, तो भाई आपको कैसा महसूस होगा। तो भाई सेम देखो, ये भी एक तरह से लिविंग थिंग ही है, ये भी इंसान ही है। तो भाई अपना गाड़ी को प्यार से रखा करो यार। जैसे मान लो आप आए, आपने स्टार्ट की, तो कम से कम भी भाई आप ये मान लो कम से कम भी मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीन चार, तीन से चार मिनट उसको दे दो, वो ऑटोमेटिकली भाई स्टार्ट हो गई, अपना अभी नॉर्मल हो जाएगी। होता क्या है, क्या है कि जैसे हम स्टार्ट करते हैं ना, वो तेल जाने में टाइम लगता है, तेल जाने में टाइम लगता है, तो भाई हम वही गलती कर जाते हैं, तो हम एकदम लेके चलते हैं, तो भाई उससे हमारे पूरे इंजन पे, इंजन से लेके अपनी एवरेज तक बिगड़ जाती है। आपको ये बात पता हो, पूरी उस पर मतलब एक छोटी सी गलती हो जाए पूरी उस पर फर्क पड़ जाते हैं। जैसे मान लो हम इसको छोड़ दें कुछ टाइम के लिए दो हज़ार आर पी एम के बाद, तो ऑटोमेटिकली आर पी एम जैसा था वैसा नॉर्मल हो जाएगा। फिर उसके बाद भाई तेल अपने आप अपनी रनिंग पे आ जाएगा, मतलब अच्छी तरह से, मतलब ये दिक्कत नहीं होगी कोई भी। ये चीज़ करनी चाहिए। और भाई बहुत से भाई पता है क्या गलती करते हैं आज के टाइम में, जैसे मान लो अब जैसे ठंड का टाइम तो भाई देखो एसी तो चलता नहीं है, अब चलता है heater. तो भाई heater जब चलता है ना तो बहुत से भाई क्या करते हैं, इसको तो ये तो क्या है कि मतलब कि अंदर की हवा अंदर ही गएगी, इसलिए बटन है। तो आजकल के लोग एसी भी चला रहे हैं heater के साथ, क्या है कि वो heater ही चल चल रहा है। तो भाई ये आपका एक सबसे बड़ा वहम है। heater जो ही ठंड में जो heater होता है भाई, वो जो इंजन हमारा हीट फेंक रहा है ना, उसी की हीट को अंदर फेंक देता है, ये ये वो होती है। तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप एसी भी ऑन करो, ये ज़रूरी नहीं है भाई। इस आप इससे आपका पेट्रोल भी बच जाएगा, आप एसी ना ऑन करके जो आपकी इंजन की वो है हीट है वो आप अंदर ले सकते हो। वो कैसे, जैसे मान लो आपने ये एक फ़ैन पे किया, ये आप टेम्परेचर देख रहे हो, अगर मान लो मैं टेम्परेचर को कर दूँ छब्बीस पच्चीस, और देखो यहाँ पे मैंने एसी भी ऑन नहीं किया है, तो भाई अपना वही नॉर्मल कूलिंग जो बाहर की हवा है वो आएगी, ठीक है। और मैं इसको भी बंद कर दूँ तो भाई वो थोड़ी सी फ्रेश एयर आ जाएगी, लेकिन हमें फ्रेश एयर चाहिए ही नहीं, तो हम इसको ऑन रखेंगे। और मैं कर दूँ इसका, ये देखो मैंने भाई इसमें टेम्परेचर भी तो तीस इकतीस बत्तीस तक है, बाकी में तो मुश्किल से मुश्किल सत्ताईस अट्ठाईस तक होते हुए उसके बाद ऐसा हीट का जाता है। तो भाई अब आ चुका है टोटली हीट का साइन, मतलब अब हो चुका है हीट। और भाई ऐसी बात नहीं है कि हीट कि अब भी ठंडी हवा आ गई है। भाई सही बता रहा हूँ, बैठे बैठे बिल्कुल गर्म कर दिया, मतलब कि गर्म हवा आने आनी स्टार्ट हो चुकी है। तो भाई आपको ये चीज़ करनी है। तो बहुत से भाई पता है क्या वहीं गलती कर जाते हैं, ठंड में भी बताओ ये एसी का बटन दबा देंगे और फिर ना जो ठंडी हवा जो फेंकता है वो फिर गर्म होके आएगी तो एसी भी चलेगा। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, अपना एसी को ऑफ रख के अपना टेम्परेचर को सीधा हाई कर दे, ये ऑटोमेटिकली जो हमारी इंजन की हीट है उसको हमारे तक पहुंचा देगा। और भाई जैसे मान लो ठंड का मौसम है, आप लोगों को पता है, तो भाई ठंड के मौसम में होता क्या है कि सबसे ज़्यादा जो अपने शीशे हैं ये अपना धुंध से जमने लगते हो। भाई ये ऐसी धुंध नहीं होती, ये होती है जैसे मान लो आप यहाँ से साफ़ करोगे ना तो यहाँ से साफ़ नहीं होंगे, ये होंगे सीधा बाहर जाके कपड़े वपड़े मार के साइड में भी पूरा जम जाती है, धुंध ही धुंध, धुंध ही धुंध, दिखता नहीं, जिसके कारण ठंड में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट्स भी होते हैं। तो भाई उसको हटाने के लिए आप सिंपल सी ट्रिक है, बहुत से भाई को नहीं पता होता, बहुत से के पेरेंट्स को भी नहीं पता होता, जो हमारे मतलब कि जैसे मान लो हमारे घर में ही है तो कईयों को नहीं पता ये चीज़, वो हमसे पूछते हैं कि भाई ये कैसे हटेगी। तो भाई मैं बता देता हूँ, मेनली आपकी मर्जी है, आप एसी ऑन करना चाहे तो एसी भी ऑन कर सकते हो, या फिर मान लो आप नॉर्मली ऐसे हीट पे छोड़ दो थोड़ी देर के लिए, जो बाहर की जितनी भी वो है धुंध जो मतलब ओस जमी रहती है वो ऑटोमेटिकली हटा देगा। देखो जैसे कि इस शीशे पे थी थोड़ी थोड़ी, और जैसे ही मैंने ये heater ऑन किया है मतलब कि तो एकदम से सारे सब कुछ हट चुकी है। और एक जुगाड़ और बता दो भाई, जैसे मान लो कुछ ज़्यादा ही जम गई तो भाई ये ये बटन किस काम में आएगा, तो आपको ये दबा देना है फ्रंट का। जैसे ही आप फ्रंट का दबाओगे तो आप एसी का भी ऑन हो जाएगा, तो आप ये भी दबा सकते हो साथ के साथ, और आप एसी भी बंद कर सकते हो। आपने ये दबा दिया आपका हीट पे, तो भाई जैसे मान लो अब यहाँ से हवा आनी बंद हो जाएगी, और जो आपका आपकी ये चीज़ है ना, अब अब यहाँ देखो यहाँ से हवा आ गई है और ये हवा यहाँ पे टक्कर मारेगी तो जो भी कुछ ओस है उसको हटा देगी। बहुत से भाई कोई पता ही नहीं होता, अपना इतनी ठंड में भी उतरेंगे फिर कपड़ा मारेंगे उसके ऊपर, जब उसको हटेगा। तो भाई ऐसे नहीं करना, अभी इसमें सिस्टम दे रखा है तो क्यों परेशान होना। फिर उसके बाद भाई हमारे पास एक गियर का भी बटन मिल जाता है। ये भाई ऑन कब होता है, ये होता है जब मेनली गाड़ी वाड़ी स्टार्ट होती है तब, ठीक है। ये गियर वाला जो है तो ये इसका सेंसर पीछे होता है, जैसे मान लो आप यहाँ से देख रहे होगे, मैं मेरे को दिख ही नहीं रहा उस ओस की वजह से, तो आप यहाँ से अपना मेनली बटन दबा दो, अपना पीछे का भी हो जाएगा। तो जो यही हवा आ गई जो आगे, वही हवा पीछे चली जाएगी। और हमें तो बहुत से मोड भी मिल जाते हैं, तो अपना तो एक ही मोड है। और भाई बहुत से भाई पता है क्या पूछ रहे थे भाई, Brezza में एसी ऑफ कैसे होता है, इसकी एक स्पीड तो रहती ही है फैन पे। तो भाई ये देखो यहाँ पे ऑफ का बटन दे रखा है, इसको दबा दो, टोटली सब कुछ ऑफ हो जाएगा। और भाई आज के टाइम में सबसे बड़ी पब्लिक एक मतलब कि मिथ है लोगों में कि मान लो हम शीशे डाउन करके चलेंगे और एसी बंद करके चलेंगे तो भाई हमारी कार कम पेट्रोल लेगी। तो भाई ये आपका सबसे बड़ा मिथ है।
सही बता रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ भी। जितने आप शीशे डाउन करके चलोगे, जो आपकी बाहर की हवा है वो अंदर आएगी। अंदर आने के बाद भाई जो आपकी गाड़ी में पीछे प्रेशर बनेगा तो आपकी गाड़ी थोड़ी दबेगी। तो भाई जितनी गाड़ी दबेगी उतना ही आपकी गाड़ी का पेट्रोल पिएगी। तो भाई अपना शीशा वीशा ऊपर रखा रखा करो, ये मिथ है। इस टॉपिक में बाद में समझाऊंगा, तो वीडियो ऐसी बहुत लंबी हो चुकी है। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अपना सेफ रहे।